Everybody, welcome back to the class. आज के इस लेक्चर में हम लोग करने वाले हैं क्लास 12 फिजिक्स के चैप्टर नंबर 4 के 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। ये चैनल पे मैंने स्पेशली क्लास 12 फिजिक्स के इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए ये एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट की हुई है, जिसमें चैप्टर 1 से 3 ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। साथ साथ में मैंने हर एक चैप्टर के जो सेमेस्टर 2 के जो मेजर चैप्टर्स हैं, जो बड़े-बड़े चैप्टर्स हैं, उनकी वन शॉट वीडियोस भी मैंने अपलोड करके रखे हैं। मैं ट्राई करूंगा कि एग्जाम से पहले मोस्टली सारे चैप्टर की वन शॉट वीडियोस आप तक पहुंचा पाऊं, तो प्लीज़ अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा। और अगर आपको वीडियोस अच्छे लगते हैं, कुछ भी आपको अगर हेल्प मिलती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट ज़रूर करके जाइएगा, ताकि उससे मुझे मोटिवेशन मिले और आगे वीडियोस बनाने का। तो चलिए जल्दी से शुरू कर देते हैं चैप्टर नंबर 4। पहला क्वेश्चन है, who had observed magnetic effect of current first. देखिए ये सीधा का सीधा थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, इसका आंसर आएगा ऑस्ट्रेड। ऑस्ट्रेड्स ऑब्जर्वेशन जो थ्योरी थी टेक्स्ट बुक के अंदर स्टार्टिंग में, उसमें से ये क्वेश्चन है। ठीक है, चलो दूसरा, a charge particle is moving with velocity v in a uniform magnetic field B. The magnetic force acting on it will be maximum. Magnetic force कब मैक्सिमम लगेगा? तो देखो आपको फॉर्मूला पता है कि जब कोई भी चार्ज मैग्नेटिक फील्ड में जाएगा तो उसके ऊपर लगेगा magnetic force Q V cross B. अभी अगर इसका मैं प्रोडक्ट निकालता हूं तो F is equal to मिलेगा Q V B sine theta. अभी अगर आपको ये फोर्स मैक्सिमम चाहिए तो उसके लिए ये साइन थीटा मैक्सिमम होना चाहिए। तो आपको ये एक चीज याद रखनी है कि F अगर मैक्सिमम चाहिए तो आपको सामने क्या लगाना पड़ेगा, QVB और साइन थीटा की वैल्यू मैक्सिमम होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? मैक्सिमम। और ये मैक्सिमम वैल्यू क्या है? Maximum value of sine theta वो है 1। साइन थीटा कॉस थीटा दोनों की मैक्सिमम वैल्यू 1 होती है, और ये थीटा कितना होगा वन, वन वैल्यू के ऊपर 90, यानी ये दोनों V and B जब एक दूसरे से परपेंडिकुलर होंगे तब आपको क्या लगेगा, मैक्सिमम फोर्स लगेगा। क्या लगेगा? Maximum force. आंसर नंबर 2 हो गया ये। चलिए नंबर 3, मैक्सिमम मैग्नेटिक फील्ड। शायद यहाँ पे क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ है, यहाँ पे आएगा maximum magnetic force. Maximum magnetic force on an electron moving with velocity 4 into 10 raised to 4 is dash when it moves in a magnetic field having intensity 5 into 10 raised to minus 5 Tesla. देखिए ध्यान से समझिए, एक इलेक्ट्रॉन है वो एक मैग्नेटिक फील्ड में जा रहा है। अभी मैग्नेटिक फील्ड में मैक्सिमम फोर्स के लिए उसको क्या होना पड़ेगा, मैक्सिमम फोर्स के लिए उसकी वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड परपेंडिकुलर। अभी जस्ट हमने ऊपर उसको देखा, ठीक है, तो उसकी वेलोसिटी ये डायरेक्शन में और मैग्नेटिक फील्ड उसके नॉर्मल, ठीक है। चलो आपको क्या क्या गिवन है, तो आपको गिवन है उसकी speed four into ten raise to four metre per second. आपको गिवन है मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी यानी उसकी value five into ten raise to minus five tesla, और फोर्स आपको ऑलरेडी बता दिया है मैक्सिमम, तो ये थीटा कितना हो गया दोनों के बीच का, 90 हो गया। तो आपको ये बताना है कि कितना फोर्स लगेगा, मैक्सिमम फोर्स लगेगा कितना, यानी थीटा 90 पे जो लग रहा है मैक्सिमम वो कितना होगा। तो देखो फॉर्मूला सिंपल है, F is equal to Q V B sine theta, और अगर मैक्सिमम फोर्स लगाना है तो साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू 1 कर देंगे तो सामने आ जाएगा क्यू वी बी। चलो इलेक्ट्रॉन का charge 1.6 into ten raise to minus nineteen, speed कितनी है 4 into ten raise to four, और बी कितना है 5 into ten raise to minus five. चलो आप इसको मल्टीप्लाई कर लो, तो मल्टीप्लाई करेंगे 5 into four twenty, twenty into one point six thirty two, ये हो जाएगा 32। चलिए पावर देख लीजिए आप लोग, पावर क्या है माइनस नाइनटीन और minus five, minus twenty four plus four, तो ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी। तो अगर मैं इसको 3.2 लिख देता हूं तो मेरा आंसर हो जाएगा ten raise to minus nineteen newton. Final answer मेरा हो जाएगा 3.2 ten raise to minus nineteen newton. ये हो गया आंसर नंबर 3। चलिए number 4, a particle having a charge Q moving with velocity 2 meter per second in a uniform magnetic field, ये वाला जो गिवन है, ठीक है। Particle moves in x direction, force on it will be dash. देखो ध्यान से सुनो, आपका जो पार्टिकल है, कोई भी पार्टिकल हो गया, ठीक है, उसका चार्ज है Q, वो x direction में जा रहा है। अभी x direction में जाने का मतलब है कि उसकी जो वेलोसिटी है वो i caret की डायरेक्शन यानी 2 आई कैरेट। उसके ऊपर जो मैग्नेटिक फील्ड लग रहा है वो है i caret plus two j caret plus three caret, यानी तीनों डायरेक्शन में लग रहा है, एक स्पेस में मैग्नेटिक फील्ड लग रहा है, ठीक है। तो आपको बताना है कि उसके ऊपर जो मैग्नेटिक फोर्स लगेगा वो कितना लगेगा, सिंपल इतना, यानी कहाँ पे लगेगा वो बताना है। ऑप्शन आपको एक्सिस भी गिवन है और एक प्लेन भी गिवन है, तो चेक करते हैं हम लोग कहाँ पे लगेगा। तो देखो ध्यान से सुनो, एफ का फॉर्मूला होता है क्यू वी क्रॉस बी। चलिए क्यू कितना है हमारा, तो क्यू को हम लोग क्यू रहने देते हैं क्योंकि हमें बस डायरेक्शन निकालनी है। वी जो है आपका, वी है आपका two i caret cross B है आपका i plus two j plus three k. तो आपको सिंपली इतना समझ में आ रहा है कि जो v cross B की डायरेक्शन होगी वही f की डायरेक्शन। अभी v cross B की डायरेक्शन कैसे निकाले, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाला जो आप लोग रूल अप्लाई करते थे v cross B के लिए, आप लोग उसको अप्लाई कर दीजिए। चलो v को मैं क्या लिख सकता हूँ, तो मुझे पता है, देखो आप इलेवेंथ में पढ़ते थे इसको, I caret J caret K caret लिखते थे इधर, I caret J caret K caret. चलो आई का एक्स कॉम्प, चलो वी क्रॉस बी करना है ना, तो देखो ध्यान से समझना, वी क्रॉस बी करना है तो वी के तीनों कंपोनेंट पहले लिख दीजिए और बी के तीनों कंपोनेंट यहाँ पे लिख दीजिए। तो चलो वी के तीन कंपोनेंट, अभी वी का बस एक ही कंपोनेंट है आई कैरेट, उसका जे कंपोनेंट जीरो है, के कंपोनेंट जीरो है। चलो उसी तरह बी के तीनों कंपोनेंट है one I caret one I two J and three K. इसका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कैसे करते हैं, तो देखो सिंपली आपको अगर बेसिक्स पता है तो आप अगर आई निकालना चाह रहे हो तो आपको करना पड़ेगा जे क्रॉस के, यानी आपको यहां से zero into three zero into two, तो ये तो आ जाएगा जीरो। प्लस अगर आपको जे कैरेट निकालना है तो आपको करना पड़ेगा यहां से मल्टीप्लीकेशन जीरो इंटू वन, ये तो आ जाएगा जीरो, बीच में आएगा माइनस और यहां से उल्टा करेंगे टू इंटू थ्री, ये आ जाएगा सिक्स। प्लस अगर आपको के कैरेट निकालना है तो आपको करना पड़ेगा आई क्रॉस जे, यानी टू इंटू टू करो, ये क्या आएगा फोर, माइनस यहां से ये करो जीरो इंटू वन, तो ये आ जाएगा जीरो। तो यहाँ पे आंसर आएगा minus six J caret plus four K caret. यानी हमारा जो वी क्रॉस बी का डायरेक्शन है वो किसी प्लेन में है, जे कैरेट और के कैरेट। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा जेड वाई प्लेन, जे और के जो रिप्रेजेंट करते हैं और वाई प्ले वाई और जेड के कहीं बीच में लग रहा है। यानी अगर मैं आपको एग्जैक्ट डायरेक्शन भी बता दूं तो ये लग रहा है माइनस जे, यानी माइनस जे क्या होगा तो माइनस वाई और प्लस के, प्लस के यानी यहाँ पे बाहर के डायरेक्शन में अगर मैं इसको प्लस के मान लेता हूँ तो आपका जो फोर्स ये जो लग रहा होगा वी क्रॉस बी की डायरेक्शन वो कहीं पे इधर होगी। ये है आपका माइनस जे और ये है आपका plus K, minus J plus K के बीच में वो लग रहा है, इसका मतलब वो वाई जेड प्लेन के अंदर है। आंसर आ जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए। चलिए अभी करेंगे number five. A particle having a charge two coulomb passes through a magnetic field four K caret tesla in some uniform electric field with velocity 25 j caret. If Lorentz force acting on it is 400 I, find the electric field. देखो आपको क्या क्या गिवन है वो पहले लिख लेते हैं। चार्ज है आपका टू कूलम, उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड है आपका फोर के कैरेट, उसके बाद आपका जो वेलोसिटी है वो है 25 जे कैरेट। लॉरेंस फोर्स आपको गिवन है, Lorentz force F L four hundred I caret. आपको बताना है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो देखो क्वेश्चन सिंपल है, आपको लॉरेंस फोर्स का बस फॉर्मूला लगाना है, F vector is equal to Q E plus V cross B.
ठीक है। चलिए क्यू एफ आपको गिवन है already 400 I is equal to Q है आपका 2, यहाँ पे है E vector plus V vector कितना है 25j क्रॉस बी है आपका 4k। तो आप ध्यान से देखिए इधर जे क्रॉस के अगर आप लोग करोगे, जे क्रॉस के करने से आंसर आता है आई कैरेट। तो चलो ये 2 को मैं नीचे ले लेता हूं इधर, तो ये हो जाएगा 400 बाई 2, तो 200 I is equal to E plus 25 into 4, ये हो जाएगा 100 और जे क्रॉस के हो जाएगा आई। अच्छा ये 100 को मैं अगर लेफ्ट में लेके आऊंगा तो ई हो जाएगा 200 माइनस 100, तो आंसर आ जाएगा 100 आई कैरेट। हमारा आंसर हो जाएगा 100 आई कैरेट। तो ऑप्शन नंबर आपका ए, सॉरी ऑप्शन ए नहीं, sorry C, option number C 100 I caret. ठीक है, चलिए number 5, when magnetic field due to current, uh, where magnetic field due to current carrying conductor is not obtained। देखो करंट कैरिंग कंडक्टर यानी एक वायर होता है ऐसे, उसके एक्सिस से किसी भी डिस्टेंस पे अगर आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है तो उसका फॉर्मूला होता है B is equal to mu zero I upon two pi R, यानी डिस्टेंस फ्रॉम दी एक्सिस होता है आपका आर। यानी मान लो कि यहाँ पे निकालना है तो ये डिस्टेंस एक्सिस से आर हो गया। अभी अगर आप एक्सिस पे ही बात करो, अगर एक्सिस पे ही बात करो तो आपको कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं मिलता, क्योंकि एक्सिस के ऊपर से अगर आप लोग जो ग्राफ ड्रॉ करते थे वो आपको एक ग्राफ भी शायद याद हो, तो हम लोग ग्राफ ऐसे ड्रॉ करते थे कि सरफेस तक मैग्नेटिक फील्ड ऐसे रहता था और सरफेस के बाद क्या हो जाता था, डिक्रीज होना शुरू होता था। यानी ये सेंटर के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड जीरो, सेंटर के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड जीरो, और सेंटर यानी कहाँ पे, तो एक्सिस पे। Where is not obtained, not obtained पूछा है तो आंसर आएगा ऑन दी कंडक्टर की एक्सिस, यानी on the axis of conductor, answer आएगा सी। चलिए number 7, maximum kinetic energy, maximum kinetic energy of positive ion in cyclotron. देखो इसका तो सीधा फॉर्मूला है, फॉर्मूला है Q square B square R square upon two M. Text book में इसका डेरिवेशन है, आपको फॉर्मूला याद रखो तो अच्छी बात है, वरना एक, एक मार्क्स के एमसीक्यू में आपको पूरा टाइम देके डिराइव करना है। सीधा आप लोग इसको याद रख सकते हो, डेरिवेशन के लिए आप लोग टेक्स्ट बुक में थियोरी देख सकते हो। करेंगे number 8, two straight parallel wires both carrying 10 ampere in the same direction attract each other with force 1 into ten raised to minus three. यानी समझ लो कि दो वायर्स है आप लोगों के पास, दो वायर्स ऐसे हैं, दोनों में से सेम वैल्यू का करंट सेम डायरेक्शन में जा रहा है, यानी यहां से आई, यहां से आई, सेम वैल्यू का है इसलिए उसको हम लोग आई से ही रिप्रेजेंट करेंगे, वो है 10 एम्पियर। अभी ये कि इसमें जो फोर्स लग रहा है वो है आपका 1 into ten raise to minus three newton, ठीक है, वो सेम डायरेक्शन है तो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। अभी आपको बताना है कि if both the currents are doubled, current को अगर आप लोग डबल कर दो, what will be the force of attraction. तो अभी अगर आप लोग जो फाइनल करंट है आई टू को आप लोग टू आई कर दो तो नया फोर्स कितना लगेगा, ठीक है। तो सुनो ध्यान से, आपको इनिशियल फोर्स का फॉर्मूला लिख लेना है पहले। F one is equal to formula पता है म्यू जीरो आई वन यानी आई, आई टू यानी आई, यानी पहले का करंट दूसरे का current L upon two pi D. तो ये फॉर्मूला मिल जाता है mu zero I square L upon two pi D, और इसकी वैल्यू है one into ten raise to minus three newton, ठीक है। अभी जब आप लोग करंट को डबल कर दो तो जो फाइनली फोर्स लगेगा म्यू जीरो, देखो जो करंट पहले दोनों में आई और आई थे, अभी कितने हो गए two I, two I L upon two pi D. तो यहां से अगर मैं ये दोनों के दो और दो को मल्टीप्लाई करके बाहर निकाल लूं तो ये आंसर हो जाएगा four mu zero I square L upon two pi D. और ये वाला तो क्या है, इनिशियल फोर्स है, वो कितनी वैल्यू का है, वो है आपका one into ten raise to minus three. तो आंसर हो जाएगा four into ten raise to minus three newton. यानी करंट आपका, सॉरी फोर्स आपका फोर टाइम्स इंक्रीज हो जाएगा, four into ten raise to minus three. चलिए number nine, an electron moves perpendicular to the uniform magnetic field B on the circle of radius R. Now if the magnetic field is half, अगर आप लोग मैग्नेटिक फील्ड को हाफ कर दो तो नई रेडियस कितनी मिलेगी। देखो एक सिंपल सा फॉर्मूला याद रखना होता है कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जब रिवॉल्व कर रहा होता है तो उसके ऊपर जो सेंट्रिपेटल फोर्स लग रहा है M V square upon R, वो लग रहा होता है मैग्नेटिक फोर्स क्यूवीबी की वजह से। ऑलवेज यही फॉर्मूला आपको दिमाग में बिठा के रखना है। जब वो सर्कुलर मोशन कर रहा होता है, यानी जब वो परपेंडिकुलर जाएगा मैग्नेटिक फील्ड के तो वो सर्कुलर मोशन करेगा, तो उसके ऊपर जो सेंट्रिपेटल फोर्स लग रहा है वो मैग्नेटिक फोर्स के बराबर होगा। अभी आपको करना क्या है कि रेडियस बतानी है मैग्नेटिक फील्ड चेंज करके। तो देखो यहां से मैं छोटा सा अगर सॉल्यूशन निकालूं तो एक we cancel हो जाएगा, ये स्क्वायर चला जाएगा। अगर आप रेडियस को सब्जेक्ट बना लेते हो इधर तो वो हो जाएगा R is equal to M V upon Q B. अच्छा, अभी आपको करना क्या है, मैग्नेटिक फील्ड को ही चेंज करना है। तो आर का मैग्नेटिक फील्ड से रिलेशन है R proportional to one upon B. तो चलो अभी करना क्या है, हाफ कर देना है। तो देखो ध्यान से कि R one upon R two वो हो जाएगा B two upon B one. चलो आर वन तो आर है, वो तो आर ही होगी, ठीक है, क्वेश्चन में गिवन है। Are to बतानी है, बी टू आपको कर देना है बी बाई टू, और इनिशियल था वो बी वन बी के बराबर, यानी आपका जो बी टू हो गया, ये जो बी टू है वो कितना हो गया, ये वाला बी बाई टू, और इनिशियल बी वन था आपका बी के बराबर। चलो यहाँ से बी और बी कैंसिल हो जाएगा, तो अगर आप लोग are to को यहाँ से सामने ले जाके सब्जेक्ट बना लो तो are to हो जाएगा टू are. यानी इनवर्सली प्रोपोर्शनल से सिंपली समझ में आ रहा है कि जब मैं मैग्नेटिक फील्ड को हाफ करूंगा तो रेडियस डबल हो जाएगी, तो मेरा आंसर आ जाएगा इधर two R, option number C.
चलिए number 10, if the speed of the charge particle, if the speed of the charge particle moving through a magnetic field is increase then the radius of curvature will be dash. तो देखो सिंपल सी बात है, आर का जस्ट हमने फॉर्मूला निकाला, R is equal to M V upon Q B. तो अगर हम लोग स्पीड बढ़ाएंगे तो रेडियस बढ़ेगी, सिंपल सी बात है, तो आंसर आ जाएगा इसका इंक्रीज। सो, सिंपल है, ऊपर जो निकाला वैसे ही करना है। चलो number 11, magnetic field at points P and Q are directed towards dash. देखो आप लोग यहाँ पे राइट हैंड थंब रूल निकालो, लगाओ, तो करंट अगर ऊपर जा रहा है तो इसके अंदर जो सर्कल बनेंगे वो ऐसे बनेंगे, ऐसे पीछे घूम के जाएगा वो, यानी आगे से पीछे जाएगा। अगर आप लोग राइट हैंड थंब रूल के अंदर अगर आप ऊपर की डायरेक्शन में थंब रखोगे तो आपकी फिंगर्स ऐसे कर्ल होंगी, ठीक है, यानी वो यहां से इनसाइड जा रहा है और यहां से बाहर आ रहा है। तो इनसाइड वाले का सिग्नल है आपका क्रॉस और आउटसाइड वाले का सिग्नल है डॉट। तो आंसर आएगा P पे क्रॉस और Q पे डॉट। सॉरी ये नहीं, ऑप्शन नंबर आपका A आ जाएगा, P पे क्रॉस Q पे डॉट, ऑप्शन नंबर A। चलिए number 12, if a current of 1 ampere is passed through a straight wire of length 2 metres, what is the value of magnetic field at a point in the air at a distance 3 meter from the either end of the wire and on the axis of wire? सुनो ध्यान से समझो, आपके पास एक, आपके पास एक क्या है, वायर है, ठीक है, जिसमें से आपका करंट जा रहा है 1 एम्पियर, जिसमें से करंट जा रहा है, एक सेकंड, हाँ, जिसमें से करंट जा रहा है 1 एम्पियर। अच्छा, उसकी लेंथ आपको गिवन है। देखो यानी एक चीज समझ लो कि इनफाइनाइट लेंथ का वायर नहीं है। जनरली जो फॉर्मूला हम लोग लगाते हैं वो इनफाइनाइट लेंथ के लिए लगाते हैं। ये 2 मीटर लेंथ का वायर है, ठीक है। अच्छा, आपको ये बताना what is the value of magnetic field at a point in the air at a distance 3 metre from either end of the wire and on the axis of wire. यानी यहां पे एक पॉइंट है आपका इधर, अच्छा पॉइंट आपको एक्सिस पे गिवन है तो इसका आंसर सीधा जीरो ही आ जाएगा। अगर कहीं परपेंडिकुलर पे गिवन होता, इक्वेटर पे गिवन होता तो आंसर आता, यहाँ पे सीधा जीरो आंसर आ जाएगा, तो इसमें कोई सोचने वाली बात है नहीं। अगर यही क्वेश्चन आपको इक्वेटर के लिए गिवन होता तो आपका आंसर जीरो नहीं आता, कोई ना कोई आपको फाइंड करना पड़ता, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि एक्सिस पे पूछा है तो आंसर जीरो आ जाएगा। चलिए नंबर 13, एसआई यूनिट ऑफ परमिएबिलिटी, तो इसका सीधा आंसर है, टेक्स्ट बुक में आप लोग देख सकते हो, टेस्ला मीटर पर एम्पियर। कहाँ से आता है, तो देखो आप लोग एक मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला लगा के देख लो, mu zero upon four pi I D L sine theta upon R square. ये मैंने लगाया है रिंग के लिए, ठीक है। तो देखो म्यू जीरो को आप लोग सब्जेक्ट बना लो, म्यू जीरो को सब्जेक्ट बना लो, B into four pi R square upon I D L sine theta.
अभी साइन थीटा का कोई यूनिट आ, मतलब डायमेंशनल फॉर्मूला में उसके यूनिट में कोई हम लोग नहीं लेते, उसको वैल्यू होती है एक साइन थीटा, ठीक है। फोर पाई भी नहीं होता। चलो अगर मैं यूनिट लिखूं बाकी चीजों का तो मैग्नेटिक फील्ड का मिलेगा टेस्ला, आर स्क्वायर का मिलेगा मीटर स्क्वायर, यहाँ पे करंट का आएगा एम्पियर और डीएल एक लेंथ है उसका आएगा मीटर। वापिस एक मीटर कैंसिल हो जाएगा तो मेरा फाइनल आंसर बन जाएगा टेस्ला मीटर पर एम्पियर। फाइनल आंसर बन जाएगा टेस्ला मीटर पर एम्पियर। चलिए number 14, a long solenoid carrying a current produces a magnetic field B along its axis. If the current is doubled and the number of turns per centimeter is halved. देखो number of turns per centimeter को हाफ कर दो, करंट को डबल कर दो, तो आपको बताना नया मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा। फॉर्मूला सिंपल है, B is equal to mu zero N I, जहां पे N क्या है, number of turns per centimeter और I है आपका करंट। तो आपको करना क्या है, नया जो मैग्नेटिक फील्ड निकालना है उसमें क्या करना है, नंबर ऑफ करंट को डबल कर दो, यानी आई को कर दो टू आई और नंबर ऑफ टर्न्स को आधा कर दो, यानी इसको कर दो एन बाई टू। तो अभी नया मैग्नेटिक फील्ड, तो आप ध्यान से देखो इसको आधा करने से टू डिवाइड हो रहा है, इसको डबल करने से टू मल्टीप्लाई हो रहा है, तो आंसर वापस वही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, म्यू जीरो एन आई, यानी वो बी के बराबर ही रहेगा, जो इनिशियल था वही रहेगा। फाइनल आंसर आपका वही आएगा, B dash is equal to B. चलिए number 15, length of a solenoid having 5000 turns in 40 centimetre, magnetic field produced inside is uh, it is dash tesla if 10 ampere current is passed through it. देखो फॉर्मूला होता है B is equal to mu zero N I. अभी मैंने जस्ट आपको बताया कि स्मॉल एन क्या है, number of turns per centimetre. पर यहाँ पे आपको अगर लेंथ गिवन है तो आप उसको लिख सकते हो पूरा number of turns per centimetre को total number of turns per length into I. चलो फॉर्मूला लगाते हैं, म्यू जीरो क्या होता है, four pi into ten raise to minus seven into number of turns है फाइव थाउजेंड, लेंथ है फोर्टी सेंटीमीटर यानी forty into ten raise to minus two, और आपका जो करंट है वो है आपका टेन। तो इसको आप लोग सॉल्व करोगे, सॉल्व करने पे आपका आंसर आ जाएगा ये वाला ऑप्शन नंबर ए। कैलकुलेशन करके देख लेना, ऑप्शन नंबर ए आंसर आ जाएगा। कुछ नहीं करना, बस कैलकुलेटर में वैल्यूज रखनी है। चलिए 16, शेप ऑफ आइडियल टॉरॉइड। देखो टॉरॉइड सबको पता है, टॉरॉइड का शेप इस तरह से होता है कि ये उसकी एक्सिस हो गई और यहाँ पे ऐसे कॉइल को ऐसे वाउंड करके रखना होता है। ये आपका टॉरॉइड है। तो टॉरॉइड का सिंपल आंसर आएगा, शेप क्या है उसका, सर्कुलर है, शेप है circular. Magnetic field inside a toroid is dash. देखो टॉरॉइड की एक्सिस सर्कल होती है ऐसे, टॉरॉइड की जो एक्सिस होती है वो ऐसे सर्कुलर एक्सिस होती है, यानी ये वाली उसकी एक्सिस है अंदर।
ये उसकी एक्सिस है अंदर, ठीक है। तो अगर ये एक्सिस है, अच्छा अगर मैं इसका कलर चेंज करके दिखाऊं, रुको एक सेकंड, तो आपको थोड़ा ज्यादा आइडिया लगेगा। उसकी एक्सिस ये होती है, ये उसकी एक्सिस है अंदर। तो अगर टॉरॉइड की एक्सिस की अगर मैं बात करूं तो उस पे जो मैग्नेटिक फील्ड होता है आपका, वो किसी भी सर्कल पे देखो, आपको कभी भी जब डायरेक्शन निकालनी है तो वो ऑलवेज आती है टेंजेंटियल, यानी मैग्नेटिक करंट ऐसे, करंट ऐसे फ्लो हो रहा होता है, तो जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा वो सर्कुलर डायरेक्शन में होगा, तो डायरेक्शन उसकी ऑलवेज निकल के आएगी टेंजेंटियल, डायरेक्शन उसकी निकल के आएगी टेंजेंटियल, आंसर आएगा टेंजेंटियल। चलिए number 18, an electron moves with a constant speed v along the circle of radius r, its magnetic moment will be dash. देखो मैग्नेटिक मोमेंट का सिंपल सा फॉर्मूला होता है, जैसे कि आपको बोला है कि एक इलेक्ट्रॉन सर्कल में से रिवॉल्व कर रहा है, सर्कल में से रिवॉल्व कर रहा है, तो आपको बतानी है उसकी मैग्नेटिक मोमेंट। मैग्नेटिक मान लो कि आर रेडियस में घूम रहा है, बताया आपको क्वेश्चन में आर रेडियस में घूम रहा है, तो आप और we speed से भी घूम रहा है वो भी बताए, और टेंजेंटियल स्पीड, और स्पीड कांस्टेंट रहती है, वेलोसिटी की डायरेक्शन टेंजेंटियल, तो आपको बताना है उसका मैग्नेटिक मोमेंट। सिंपल सा फॉर्मूला होता है m is equal to I A, और अगर सर्कल में घूम रहा है तो ए हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, ठीक है। पर अभी ये वाला आंसर ऑप्शन में नहीं है, आंसर जो ऑप्शन में है सभी ऑप्शन में आपको इलेक्ट्रिक चार्ज ई के फॉर्म में सारे ऑप्शन है। तो सुनो, आप लगा सकते हो here I is equal to Q upon T. अभी हम लोग क्या करते हैं कि एक सर्कल जब घूमेगा तो चलो चार्ज ई और जो टाइम लगेगा, time is equal to distance two pi r upon speed. वापस सुनो, ये जो टाइम लग रहा है वो कितना डिस्टेंस कवर करने के लिए है, एक सर्कल का, यानी हमने उसको लिखा है ऑसिलेशन का पीरियड, यानी सर्कल का पीरियड टू पाई आर जितना डिस्टेंस अपॉन वी स्पीड से कर रहा है। तो अगर मैं ये इसको ऊपर ले जाऊं तो ये आ जाएगा E V upon two pi r, तो मेरा आई निकल के आ गया E V upon two pi r. बस उसको यहाँ पे पुट कर देते हैं तो मेरा एम निकल के आ जाएगा E V upon two pi r into pi r square. चलो क्या कैंसिल हो रहा है, मेरा pi cancel, pi cancel, square चला गया, एक आर कैंसिल, तो फाइनल आंसर बचेगा मेरा E V R upon two. तो आंसर आ जाएगा one by two E V R. कितना आंसर आएगा, one by two E V R. चलिए number 19, dash can measure small current and small voltage. सबको पता है कि गैल्वेनोमीटर वो चीज कर सकता है, पर वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव होने की वजह से हमें उसको ए मीटर और वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करना पड़ता है, क्योंकि वो फुल डिफ्लेक्शन शो कर देता है छोटे से करंट और वोल्टेज पे। पर अगर छोटे से ही करंट वोल्टेज की बात चल रही है तो गैल्वेनोमीटर यूजफुल है, वो मेजर कर सकता है। Dash has a maximum resistance. Maximum resistance आएगा वोल्ट मीटर में, क्योंकि उसमें जो कनेक्शन लगाने होते हैं गैल्वेनोमीटर के साथ एक बड़ा सीरीज में रेजिस्टर कनेक्ट करना होता है, आरजी प्लस आरएस, तो यहाँ पे आंसर आएगा वोल्ट मीटर।
Number 21, an electron of mass, an electron of mass m charge q is traveling with a speed v along a circular path of radius r at right angle to a uniform of magnetic field B. If speed of electron is doubled and magnetic field is half, then the resulting path would have a radius of dash. देखो सिंपल सा फॉर्मूला है R is equal to M V upon Q B. ये कहां से आया वो भी मैंने आपको पहले ऊपर एक क्वेश्चन में समझा दिया, ठीक है। आपको क्या करना है कि स्पीड को डबल कर दो। आपको क्या करना है, speed double and magnetic field is half, तो नई रेडियस कितनी मिलेगी। देखो स्पीड को डबल कर देते हैं, एम, स्पीड को कर दो टू we और मैग्नेटिक फील्ड को कर दो बी बाई टू। अभी देखो नीचे वाला ये टू ऊपर जाएगा, ये वाला टू आपका जाएगा ऊपर और एक और टू है तो ये फाइनली ऊपर दोनों two into two four M V upon Q B. और M V upon Q B तो क्या है आपका, ये तो इनिशियल रेडियस है, ये तो क्या है, इनिशियल रेडियस है, तो ये हो जाएगा फोर आर के बराबर, आंसर आएगा four R. 22. A long straight wire carries a current of 35 ampere. What is the magnitude of field at a point 20 centimeter from a wire? देखो लॉन्ग वर्ड यूज किया है तो वो इनफाइनाइट लेंथ का है, याद रखना इसको, ठीक है। तो सुनो, एक वायर है ऐसे, चलो मैं इसको ड्रॉ करके समझा देता हूँ। एक वायर है जिसमें से कुछ करंट जा रहा है 35 एम्पियर का, आई जितना करंट, और ये इन लॉन्ग यानी इनफाइनाइट लेंथ का है, ठीक है। करंट जा रहा है आपका 35 एम्पियर। आपको बताना है कि what is the magnetic field at 20 centimetre from the wire, यानी कहीं से भी आप लोग 20 सेंटीमीटर जितना डिस्टेंस ले लो, r is equal to, यहाँ पे कोई पॉइंट P ले लो, r is equal to 20 centimetre यानी 0.2 मीटर, या फिर 20 into ten is to minus two भी लिख सकते हो आप लोग। B आपको निकालना है, तो सिंपल से आपको फॉर्मूला बताए, B is equal to mu zero I upon two pi R. चलो म्यू जीरो की वैल्यू four pi into ten raise to minus seven. चलो करंट है आपका 35, नीचे है टू पाई और आर है आपका पॉइंट टू। चलो टू पाई से फोर पाई कैंसिल करो, टू बचेगा। चलो ऊपर आ जाएगा seventy into ten raise to minus seven divide by zero point two, तो ये हो जाएगा three fifty into ten raise to minus seven. Answer आ जाएगा आपका three point five ten raise to minus five. Check कर लेते हैं, ऑप्शन में गिवन है three point five ten raise to minus five, option number C आएगा। चलिए number 23, a proton and alpha particle with kinetic energy Kp and K alpha respectively enters the region of magnetic field perpendicularly. The ratio of radii are 2 to 1. Find Kp to K alpha, यानी काइनेटिक एनर्जी का रेशियो निकालना है। देखो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला भी हमने बता दिया, फॉर्मूला याद रखना है Q square B square R square upon two M.
अभी अगर हम लोग निकाले kinetic energy of proton divide by kinetic energy of alpha, देखो अभी एक चीज समझ लो कि जब मैं रेशियो लूंगा तो मैग्नेटिक फील्ड सेम है, उसमें एंटर करना है, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा। चलो क्या बचेगा, तो बचेगा आपका Q, चलो मैं ऊपर लिख देता हूं, Q of proton square R of proton square divide by two mass of proton. ये टू भी कैंसिल होने ही वाला है पर हम लोग कर रहे हैं उसको, ठीक है। Q of alpha square R of alpha square upon two times mass of alpha. Simple ये फॉर्मूला मैंने ऊपर नीचे रख दिया, ये जो फॉर्मूला था मैंने ऊपर प्रोटॉन के लिए रख दिया और नीचे अल्फा के लिए रख दिया। मैंने मैग्नेटिक फील्ड को कैंसिल कर दिया ऑलरेडी, तो इसका मतलब ये है कि वो दोनों सेम मैग्नेटिक फील्ड में एंटर कर रहे हैं, ठीक है। चलिए ये दो दो कैंसिल हो जाएगा, ये अल्फा का मास ऊपर जाएगा, प्रोटॉन का मास नीचे आएगा। ध्यान से समझना क्वेश्चन को। तो देखो ऊपर बचेगा Q of proton का स्क्वायर, are of proton का स्क्वायर और मास ऑफ अल्फा, और नीचे बचेगा Q of alpha का स्क्वायर, are of alpha का स्क्वायर, मास ऑफ प्रोटॉन। अभी सिंपल सी बात है कि प्रोटॉन का चार्ज प्रोटॉन के सेंटर न्यूक्लियस के अंदर, मतलब प्रोटॉन का चार्ज ई होता है, प्रोटॉन मतलब एक पार्टिकल है, उसका ई स्क्वायर, और जो अल्फा होता है उसकी अल्फा की बात चल रही है तो उसके अंदर दो चार्जेस होते हैं टू ई, तो ये हो जाएगा टू ई का स्क्वायर। चलो उसी तरह radius R P upon R alpha, देखो आपको जो रेशियो गिवन है, रेडियस का जो रेशियो है टू टू वन गिवन है, टू पॉइंट वन है शायद वो, हाँ टू पॉइंट वन है, तो वो टू पॉइंट वन का स्क्वायर, शायद वो टू टू वन होना चाहिए, टू पॉइंट वन नहीं होगा, टू टू वन, और दोनों का स्क्वायर है यानी ये पूरे का स्क्वायर। और एम अल्फा कितना होता है, मास ऑफ अल्फा पार्टिकल, वो फोर एम के बराबर, उसमें दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन होते हैं, और आपका जो प्रोटॉन है वो तो खुद एक पार्टिकल है तो उसका तो कितना होगा एम के बराबर। यानी अल्फा क्या है पता है ना सबको, अल्फा होता है nucleus of helium, nucleus of H E, यानी उसके अंदर जो चार्ज होगा वो दो प्रोटॉन के बराबर होगा, यानी प्रोटॉन का अगर ई है तो अल्फा का टू ई होगा, और उसके अंदर दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन होने की वजह से मास उसका फोर एम हो जाता है, मास में तो चारों काउंट होंगे, ठीक है। तो देखो यहां से क्या क्या कैंसिल हो रहा है, एम एम हटाओ, चलो ई स्क्वायर हटाओ, ये ई जाएगा, तो चलो क्या बच रहा है, तो ध्यान से देखना, ऊपर बच रहा है ये टू का स्क्वायर, ये टू का स्क्वायर फोर, साथ में पीछे वाला ये फोर, नीचे बच रहा है टू का स्क्वायर, ये टू का स्क्वायर फोर, फोर फोर कैंसिल हो जाएगा, आंसर आ जाएगा फोर बाय वन, आंसर आ जाएगा आपका four by one, option number A. तो सिंपल सी बात है, आपको काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला पता होना चाहिए। ध्यान ये रखना है कि जो चार्ज अल्फा का है वो टू प्रोटॉन के बराबर है और मास अल्फा का जो है वो फोर टाइम्स मास के बराबर, क्योंकि उसके अंदर दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन और चार्जेस में दो प्रोटॉन का टू ई चार्ज। इतनी चीजें आपको ध्यान रखनी है। रेडियस का रेशियो तो गिवन है, उसको आपको एज इट इज पुट करना है, आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए।
चलिए 24, eddy currents are passing through two very long solenoid parallel wires in the same direction, they will. देखो सब सेम डायरेक्शन में ऑलवेज वो अट्रैक्ट करते हैं, सिंपली याद रखना है, सेम डायरेक्शन में अट्रैक्ट, ऑपोजिट डायरेक्शन में रिपेल। कोई भी क्वेश्चन पूछे ये आंसर आएगा। अगर वायर में से दो स्ट्रेट वायर है ऐसे, अगर उसमें से सेम डायरेक्शन में करंट जा रहा है तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा और ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है तो रिपेल करेगा। 25, there are 50 turns per centimetre length in a very long solenoid, it carries a current of 2.5. What is the magnetic field at the center? देखो मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला होता है B is equal to mu zero N I. Small n सबको पता है, number of turns per unit length, उसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ N upon L into I. चलो सारे ऑप्शन में पाई है तो पाई को वैल्यू में याद रखना, वैल्यू नहीं रखनी। 4 pi ten raise to minus seven, number of turns है 50 पर सेंटीमीटर यानी ten raise to minus two और करंट है आपका 2.5। चलो 50, आ, ऊपर वाले अगर मैं कैलकुलेशन कर लूँ ये हो जाएगा 4 इंटू टू पॉइंट फाइव टेन हो जाएगा और 10 इंटू फिफ्टी हो जाएगा 500, 500 पाई तो है ही into ten raise to minus seven और नीचे वाला ten raise to minus two ऊपर ले जाऊं तो ये हो जाएगा ten raise to plus two. Answer हो जाएगा 500 pi into ten raise to minus five और अगर मैं डबल जीरो उधर दे दूं 5 pi into ten raise to minus three, final answer हो जाएगा 5 pi into ten raise to minus. देखो आपको यहाँ की आइडिया लग गया था 5 वाला ही आंसर आने वाला है, फिर भी हमने उसको कंफर्म कर लिया। 26, which one of the following is correct for Lorentz force. तो सिंपल सा फॉर्मूला है Q E plus V cross B. शायद यहाँ पे ऑप्शन एक भी नहीं है, हाँ, एक भी ऑप्शन नहीं है, आंसर आएगा none of the choices. Correct answer होना चाहिए इसका F vector is equal to Q E vector plus V cross B, इस तरीके से आंसर होना चाहिए। पर ऑप्शन में एक भी नहीं है, ये ऑप्शन लग रहा है आपको पहला ऑप्शन है पर वो गलत है, यहाँ पे बी क्रॉस वी है, correct answer V cross B वाला है। चलिए number 27, which one of the following is used to implant ions into solid and modify their properties. तो आंसर आएगा साइक्लोट्रॉन। साइक्लोट्रॉन का काम होता है कि चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट करना और उसको किसी और सॉलिड के ऊपर गिरा के उसकी प्रॉपर्टीज को मॉडिफाई करना। 28, the force between two parallel straight conductor, two straight parallel conductor of negligible cross section and placed 1 meter apart, 1 meter apart in a vacuum carrying equal current is 1 milliampere of 1 milliampere is dash. देखो दो वायर है, ध्यान से समझ लो, दो वायर है ऐसे, दोनों के बीच का जो डिस्टेंस गिवन है वो है 1 मीटर, 1 मीटर अपार्ट रखे ऐसा बोला है। उसके बाद उनके अंदर जो करंट जा रहा है दोनों में सेम जा रहा है, I one is equal to I two is equal to I is equal to 1 milli यानी ten raise to minus three ampere. तो आपको बताना है कि फोर्स कितना लगेगा। तो सिंपल सा फॉर्मूला है F is equal to mu zero आई वन की वैल्यू भी आई, आई टू की वैल्यू भी I, L upon two pi D. चलो म्यू जीरो होता है four pi into ten raise to minus seven, ये आई इंटू आई हो जाएगा आई स्क्वायर, और आई स्क्वायर यानी ten raise to minus three का square ten raise to minus six. दोनों की लेंथ देखो, अभी यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है वो कहीं पे नहीं गिवन। अभी एक्चुअली में ये फोर्स न्यूटन पर मीटर में होना चाहिए, क्योंकि हमें लेंथ नहीं गिवन, तो हम लोग क्या करेंगे कि फोर्स पर यूनिट लेंथ निकाल लेंगे। यानी हम लोग क्या करें कि यहाँ से लेंथ को हटा के फोर्स पर यूनिट लेंथ निकाल लेते हैं उसके, ठीक है। चलिए देखिए ध्यान से, तो यहाँ पे कुछ पीछे आएगा नहीं, यहाँ पे लेंथ हमने हटा दी है, ठीक है। चलो नीचे आ जाएगा टू पाई और दोनों के बीच का डिस्टेंस है डी वन मीटर। ये पाई पाई कैंसिल, टू से फोर आप हटाओगे तो ये आ जाएगा टू, फाइनल आंसर आ जाएगा two into ten raise to minus thirteen newton per metre, two into ten raise to minus thirteen, option number C. 29. What is the magnitude of equatorial magnetic field due to a bar magnet of length 5 centimeter and having a dipole moment 0.40 ampere meter square at a distance 50 centimeter from its midpoint? देखो ये जो क्वेश्चन है इलेक्ट्रिक डाइपोल के जैसा ही है। एक मैग्नेट है आपके पास, उसके सेंटर से 50 सेंटीमीटर डिस्टेंस के ऊपर एक पॉइंट है, इसको मान लो आर, और r is equal to 50 centimetre. एक आप ले लो नॉर्थ, एक ले लो साउथ। तो इसका फॉर्मूला बनता है जैसे वहां पे बनता था इक्वेटर के ऊपर minus K P upon R cube, यहाँ पे बनेगा माइनस लिखने की जरूरत है नहीं आपको, बस मैग्नीट्यूड ही निकालना है, तो मैग्नीट्यूड ही निकालना है। तो के की जगह यहाँ पे आएगा mu zero upon four pi, P की जगह आएगा एम और आर क्यूब की जगह आर क्यूब। फॉर्मूला सीधा है, ठीक है। Mu zero upon four pi की value ten raise to minus seven, आप इसको कैलकुलेट कर लोगे तो आपका फाइनल आंसर हो जाएगा three point two ten raise to minus seven, option number D, ठीक है। चलिए thirty, in a cyclotron charge particle, simple सी बात है, undergoes acceleration at all time, क्योंकि उसके अंदर वो सर्कुलर मोशन करता है तो हर एक पॉइंट पे उसके पास एक्सेलरेशन होता है। यहाँ पे खत्म हो रहे हैं हमारे बहुत ही अच्छे से थर्टी एमसीक्यूज। आई होप कि आपको सारे कंसेप्ट समझ में आए हैं। मैं ट्राई करूंगा कि ये चैप्टर का वन शॉट वीडियो आपको जल्दी से जल्दी प्रोवाइड कर दूं, ताकि आप लोग थ्योरी की भी अच्छे से प्रैक्टिस कर सको। वीडियो अगर आपको समझ में आया हो, कोई भी अगर थोड़ी सी भी हेल्प हुई हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। Thank you very much. इसी तरह हमारी सीरीज चालू रहेगी और सारे चैप्टर मैं आपको एक एक करके प्रोवाइड करा दूंगा। तब तक आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए एग्जाम की। Wish you all the very best.